अपने Tabassum Talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आदाब, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी तबस्सुम और आप देख रहे हैं Tabassum Talkies.
छोटी छोटी बातों पे न बिगड़ा करो, छोटी छोटी बातों पे न बिगड़ा करो, गुस्सा हो तो ठंडा पानी पी लिया करो, खाली पीले अपना कलेजा ना जला।
दोस्तों, आज जिस मशहूर टॉप मोस्ट चाइल्ड आर्टिस्ट की मैं बात कर रही हूँ वो माशाल्लाह अब 70 साल की हो गई हैं, लेकिन फिर भी आज तक उनका बचपन सबके जहन पे छाया हुआ है और वो हैं बहुत ही क्यूट प्यारी सी Daisy Irani.
आप फिक्र ना कीजिए राजन गुरु, आज मास्टर जी आएंगे भी नहीं। क्यों? इसलिए आज उनको ये बताना है पहले पेड़ बना या बीज। अगर आएंगे तो 4 घंटे लग जाएंगे सोचते सोचते। जा तुम ड्रामा खेल। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मैं चला। अच्छा।
17 जून 1950 में पैदा हुई थी Daisy Irani मुंबई में एक पारसी ईरानी परिवार में। उनके पिता का नाम था नौशेर Boman Irani और उनका एक होटल है मुंबई में और उसका नाम है मेहरवान होटल। Daisy Irani की मम्मी का नाम था पेरीन और वो हाउसवाइफ थी। Daisy Irani के दो भाई भी हैं और उनका नाम है सरोश और बमन और वो अपने पिता का होटल संभालते हैं। और डेजी की दो बहनें भी हैं। छोटी बहन का नाम है हनी ईरानी और वो भी बहुत मशहूर चाइल्ड आर्टिस्ट थी।
अच्छी नानी प्यारी नानी रूसा रूसी छोड़ दे, जल्दी से एक पैसा दे दे, तू कंजूसी छोड़ दे, नानी तेरी मोनी को मोल गई, बाकी जो बचा था काले चोले गए।
हनी ईरानी ने शादी की थी मशहूर राइटर Javed Akhtar से और उनके दो बच्चे हैं। एक बेटा Farhan Akhtar जो प्रोड्यूसर है, डायरेक्टर है, राइटर है, एक्टर है और सिंगर भी बहुत अच्छा है, और एक बेटी भी है और उसका नाम है Zoya Akhtar और वो भी बहुत मशहूर डायरेक्टर है और कई सुपरहिट फिल्में उसने बनाई हैं। Daisy Irani की बड़ी बहन का नाम है मेनका ईरानी। उनके शौहर का नाम था कामरान और वो प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और एक्टर थे। उनके भी दो बच्चे हैं, एक बेटी Farah Khan और बेटा Sajid Khan, और ये दोनों बहुत मशहूर हैं, किसी भी इंट्रोडक्शन या तारुफ के मोहताज नहीं है ये। डेजी बचपन से ही बहुत तेज थी, पटाखा थी पटाखा, और यही वजह थी कि पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल दिल नहीं लगता था। चौथी क्लास में 3 साल तक पढ़ाई की उन्होंने, यानी फेल होती रही। लेकिन उसी दौरान मशहूर राइटर और डायरेक्टर सत्यन बोस ने उसे देखा और फौरन अपनी फिल्म के लिए साइन कर लिया, और उस फिल्म का नाम था बंदिश।
क्या नाम है तुम्हारा?
तुम मेरा नाम नहीं जानते? टमाटो।
टमाटो। अरे वाह, बिल्कुल टमाटो है, बहुत अच्छा नाम है तुम्हारा।
तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम है कमल राय the great. सुना मेरा नाम?
कमल रॉय the great.
अरे बड़े होशियार लड़के हो तुम, जाओ खेलो।
Daisy Irani के साथ मेरी बड़ी गहरी दोस्ती है। एक दिन मैंने उससे पूछा कि डेजी, तू इतनी टैलेंटेड है, फिर तू टॉप मोस्ट हीरोइन क्यों नहीं बन गई? तो कहने लगी, क्या बताऊं तबस्सुम, मेरा जो बचपन था ना वो इतना ज़बरदस्त था कि आज तक लोगों के जहन पे छाया हुआ है। लोग मुझे ग्रोन अप तसव्वुर ही नहीं करते हैं।
एक कविता याद है, सुनो।
सुनाओ।
मैं तो खड़े होके सुनाऊंगा।
सुनाओ।
सुनो मास्टर जी।
हाँ।
उड़ जा उड़ जा उड़ जा पंछी पंख पसार, बाग में एक सयाद आया, साथ में अपने जाल लाया।
आगे। आगे।
आगे आगे नहीं आता मास्टर जी।
1971 में Daisy Irani ने शादी कर ली, लव मैरिज। उनके पति का नाम था के के शुक्ला और वो बहुत मशहूर राइटर थे और कई बड़ी बड़ी सुपरहिट फिल्में लिखी थी उन्होंने, जैसे मर्द, सुहाग, नसीब, रफू चक्कर और अमर अकबर एंथनी। एक दिन मैंने डेजी से कहा कि डेजी, तुम्हारे पति के के शुक्ला वाकई बड़े ज़बरदस्त राइटर थे और कई सुपरहिट फिल्में लिखी थीं, लेकिन तुम तो खुद कहती हो कि तुम पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल ज़ीरो थी और चौथी क्लास में 3 साल तक रही थी। अब मुझे ये बताओ डार्लिंग कि तुम दोनों की शादी कैसे हो गई? तो कहने लगी कि तबस्सुम, ये तो सब जानते हैं कि जवानी में मैं बहुत हसीन थी, खूबसूरत थी, स्मार्ट भी थी और बहुत ज़्यादा तेज़ थी। मैंने जब के के जी को पहली दफ़े देखा तो वो मुझे बहुत अच्छे लगे और जब उन्होंने मुझे पहली दफ़े देखा तो फिसल गए और हो गई हमारी शादी।
है इश्क में पेचो हम इतने, गोया महबूब का गेसू है। हर जानिब फैलती जाती है, इस इश्क की ऐसी खुशबू है।
उनका एक ही बेटा है और उसका नाम है कबीर, कबीर शुक्ला, और वो जी टीवी के लिए काम करता है। उनकी दो बेटियां भी हैं, दोनों बहुत प्यारी हैं। एक का नाम है वर्षा और दूसरी का नाम है रितु। दोनों की शादी हो गई है और वो बहुत खुश हैं। Daisy Irani बहुत अच्छी बीवी हैं और बहुत अच्छी माँ हैं। शादी के बाद उन्होंने फिल्मों में काम करना छोड़ दिया था ताकि वो अपने बच्चों की परवरिश खुद कर सकें और अच्छी तरह कर सकें। Daisy Irani अपने परिवार के साथ बहुत खुश थीं, लेकिन अफसोस कि 93 में कुदरत की तरफ से उन्हें एक ज़बरदस्त झटका लगा। उनके पति के के शुक्ला ये दुनिया छोड़ के चले गए और डेजी बिल्कुल टूट गई। वक्त काटना मुश्किल हो गया, गुजारे नहीं गुजरता था वक्त, इसलिए डेजी ने दोबारा फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया।
मैं ही वो पागल बुढ़िया हूं जिसे तुम मारना चाहती थी, बंदूक से उड़ाना चाहती थी। मेरा नाम है Nargis पास्ताक्या, फरहाद की मम्मी।
डेजी के साथ मेरी दोस्ती बहुत पुरानी है और हम दोनों आज भी इन टच हैं। उन्होंने फिल्मों में काम करना दोबारा छोड़ दिया है क्योंकि वो ग्रैंड मदर बन गई हैं और अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर रही हैं। वो कहती हैं कि तबस्सुम, मुझे अपने बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन उनसे भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं उनके बच्चे। और ये तो सभी जानते हैं कि मूल से सूद ज़्यादा प्यारा होता है। वाकई बात तो बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों, ऐसी बातें भी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। आप देखते रहिए Tabassum Talkies, करते रहिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।